नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कपड़ा उद्योग में 2000 लोगों को मिला रोजगार। झारखंड के कपड़ा उद्योग इकाइयों में 2000 लोगों को रोजगार मिला है। इसमें 80 फीसदी महिलाएं शामिल हैं। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने इन लोगों को नियुक्ति पत्र सौंपा है। बता दें, रांची जिला अंतर्गत ओरमांझी के कुल्ही स्थित चार कपड़ा उद्योग company Kishore export, the best band, Shri Ganpati creation and Valencia apparel के औद्योगिक इकाइयों का उद्घाटन किया। बता दें, मौके पर सीएम सोरेन ने चंदवे कुल्ही पथ का ऑनलाइन शिलान्यास भी किया। बता दें, लोगों को संबोधित करते हुए सीएम श्री सोरेन ने कहा कि कोरोना संक्रमण के कारण लॉकडाउन के खत्म होते ही राज्य की प्राथमिकता रही थी कि कैसे अधिक से अधिक लोगों को रोजगार से जोड़ा जाए। जवाद तूफान अब कमजोर पड़ने लगा है, लेकिन बिहार और झारखंड पर इसका असर अभी दिखेगा। मौसम विभाग के सूत्रों से जानकारी मिल रही है कि अगले 48 घंटे तक बिहार में रफ्तार से हवा चलेगी। अनुमान लगाया जा रहा है कि हवा की गति 10 से 15 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। बता दें, राज्य के पूर्वी जिलों में अभी भी बारिश के आसार हैं। उन जिलों के कुछ इलाकों में हल्की बारिश भी हो सकती है। इस वजह से तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी और सर्दी का प्रकोप बढ़ जाएगा। बता दें, सात दिसंबर से बिहार और झारखंड में ठंड बढ़ जाएगी। अभी सुबह और शाम के समय ठंड ज़्यादा लगती है और दिन में मौसम गर्म रहता है। जैक बोर्ड दसवीं और बारहवीं परीक्षा पर संशय। राज्य के सरकारी स्कूल के जैक की दसवीं और बारहवीं की परीक्षा समय पर होने को लेकर संशय बरकरार है। बता दें, परीक्षा की संभावित तिथि दिसंबर और मई माह में रखी गई है, लेकिन अभी तक परीक्षा आयोजन कराने का प्रभार किसी को नहीं दिया गया है। काउंसिल में अभी तक अध्यक्ष पद खाली है, जिसका कारण परीक्षा आयोजन को लेकर कोई निर्णय नहीं हो पा रहा, जबकि अभी तक विभाग की ओर से सचिव को वित्तीय प्रभार दिया गया है। जब तक परीक्षा आयोजन कराने का प्रभाव सचिव को नहीं मिल जाता है, तब तक परीक्षा आयोजन नहीं किया जा सकता, जबकि दिसंबर माह की शुरुआत हो चुकी है और ऐसे में परीक्षा संबंधी कार्य पूरा नहीं हुआ है। साहिया को प्रोत्साहन राशि के अलावा पाँच हजार मानदेय की मांग। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान के तहत कार्यरत चालीस हजार साहिया को प्रोत्साहन राशि के अलावा पाँच हजार रुपये मासिक मानदेय देने की मांग केंद्र सरकार से की है। उन्होंने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया को पत्र लिखकर कहा है कि स्वास्थ्य में सबसे निचले पायदान पर कार्य कर रही साहिया की स्वास्थ्य योजनाओं को निचले स्तर पर पहुंचाने में महत्वपूर्ण भूमिका रही है। इनके कारण ही राज्य में संस्थागत प्रसव और टीकाकरण में काफ़ी सुधार हुआ है। मृत्यु दर तथा शिशु मृत्यु दर में काफ़ी कमी आई है। बता दें, राज्य के स्वास्थ्य मंत्री ने केंद्रीय मंत्री को लिखे अपने पत्र में कहा है कि साया को विभिन्न कार्यक्रमों के तहत तीन हज़ार से साढ़े तीन हज़ार रुपये प्रोत्साहन ही मिल पाती है, जो काफ़ी कम है।
धान की नमी जांचने के लिए मशीन खरीदेगी सरकार। खाद्य आपूर्ति विभाग 15 दिसंबर से धान की खरीद शुरू करने का लक्ष्य रखा है, पर उसे आशंका है कि कहीं किसान धान में नमी होने या गीले होने की स्थिति में भी उसे बेच सकते हैं। इस स्थिति से बचने को विभाग ने मशीन खरीद की योजना बनाई है। बता दें, moisturiser meter and seed grain analysis kit के जरिए धान की नमी या गीलेपन को परखने में मदद मिलेगी। इस किट के जरिए देखा जा सकेगा कि धान में नमी की मात्रा सत्रह प्रतिशत से कम है या नहीं। जिस धान में सत्रह प्रतिशत से अधिक नमी या गीलापन होगा उसकी खरीद नहीं की जाएगी। जितने भी धान क्रय सेंटर होंगे उसमें इस किट को लगाया जाएगा। फिलहाल राज्य में धान बिक्री के लिए किसानों ने रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया जारी कर रखी है। तीर्थ यात्रा स्पेशल ट्रेन रांची से 12 दिसंबर को खुलेगी। झारखंड से पहली टूरिज्म स्पेशल ट्रेन 12 दिसंबर से शुरू होकर 20 दिसंबर तक चलेगी। इस दौरान वैष्णो देवी सहित कई पर्यटन स्थलों का भ्रमण कराया जाएगा। बता दें, उत्तर भारत दर्शन आठ रात और नौ दिन का होगा। इसमें एसी क्लास के लिए जीएसटी सहित चौदह हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये, वहीं स्लीपर क्लास के लिए पचासी सौ पाँच रुपये देने होंगे। भारतीय रेल ने इसके लिए प्रदेश की रांची से विशेष ट्रेन का परिचालन करने का फैसला किया है। Indian railway catering and tourism corporation के इस निर्णय से माता वैष्णो देवी के साथ ही हरिद्वार, मथुरा, वृंदावन और अयोध्या जैसे प्रमुख धार्मिक स्थलों की यात्रा एक साथ संभव हो सकेगी। बीस सूत्री कार्यक्रम कार्यान्वयन समिति के अध्यक्ष के नाम पर लगी मुहर। झारखंड के विभिन्न जिलों के लिए बीस सूत्री कार्यक्रम कार्यान्वयन समिति के अध्यक्षों के नामों पर मुहर लग गई है। बता दें, झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार के मंत्रियों को राज्य के सभी जिलों के लिए जिलावार बीस सूत्री कार्यक्रम कार्यान्वयन समिति के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है। इस संबंध में योजना एवं विकास विभाग ने अधिसूचना जारी कर दी है। बता दें, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को रांची जिला बीस सूत्री कार्यक्रम कार्यान्वयन समिति का अध्यक्ष बनाया गया है। वहीं साहेबगंज, गोड्डा, बोकारो का आलमगीर आलम, खूंटी, सिमडेगा, गुमला को रामेश्वर उरांव, दुमका, देवघर, जामताड़ा, चंपई सोरेन, पाकुड़, पलामू, लातेहार को जोबा मांझी, रामगढ़, लोहरदगा, हजारीबाग, सत्यानंद भोक्ता, धनबाद, सरायकेला, खरसावां, बन्ना गुप्ता, गढ़वा, पश्चिमी सिंहभूम, बादल पत्रलेख, चतरा, पूर्वी सिंहभूम, मिथिलेश ठाकुर, कोडरमा, गिरिडीह, हफीजुल हसन हैं। आपराधिक मामलों में कार्रवाई से तय होगा एसपी का एसीआर। झारखंड में एसपी स्तर के अधिकारियों के एसीआर लिखने को लेकर नया आदेश निकला है। बता दें, एसपी स्तर के अधिकारियों द्वारा आपराधिक मामलों में कार्रवाई, नक्सल अभियान की सफलता समेत अन्य बिंदुओं पर भी एसीआर निर्भर करेगा।
नए पुलिस आदेश के मुताबिक सभी रेंज आईजी और जोनल डीआईजी अपने अधीनस्थ एसपी के वार्षिक कार्य मूल्यांकन प्रतिवेदन लिखते समय प्रतिवेदित पदाधिकारी की विचाराधीन अवधि के मासिक कार्य प्रतिवेदनों पर पुलिस मुख्यालय द्वारा अंकित टिप्पणियों को संज्ञान में रखना होगा। बता दें, पुलिस आदेश के मुताबिक गंभीर अपराधों का उद्भेदन, लंबित कांडों का निष्पादन, लंबित वारंटों व कुर्की आदेशों का निष्पादन, गश्ती चेकिंग और उग्रवाद प्रभावित क्षेत्रों में उग्रवाद विरोधी अभियानों का संचालन, इन कार्रवाइयों से अपराध नियंत्रण की स्थिति पर गहरा असर होता है। प्रशिक्षित बेरोजगार शारीरिक शिक्षकों की नियुक्ति की मांग। झारखंड प्रशिक्षित बेरोजगार शारीरिक शिक्षक संघ की ओर से झारखंड के सभी स्तर के स्कूल कॉलेजों में प्रशिक्षित बेरोजगार शारीरिक शिक्षकों की नियुक्ति के लिए शारीरिक शिक्षक का पद सृजित करने की मांग की गई है। इसको लेकर 16 दिसंबर से होने वाले विधानसभा सत्र के दौरान मांग को रखने के लिए संघ की ओर से पूर्व उप मुख्यमंत्री सह विधायक सुदेश कुमार महतो, पूर्व मंत्री सह विधायक बंधु तिर्की, चाईबासा विधायक दीपक बिरुआ, पूर्व मुख्यमंत्री सह नेता प्रतिपक्ष बाबूलाल मरांडी, विधायक रामलीलाल, विधायक लंबोदर महतो, विधायक उमाकांत शंकर अकेला को मांग पत्र सौंपा गया है। झारखंड में कोरोना के 25 नए केस मिले हैं, जो रांची से 8, पूर्वी सिंहभूम से 11, धनबाद से 2, कोडरमा से 1, खूंटी से 1, सिमडेगा से 2 मरीज मिले हैं। झारखंड में 13 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 143 है। भारत में तिरासी सौ छः नए केस मिले हैं। झामुमो के महाअधिवेशन में पाँच राज्यों के प्रतिनिधि लेंगे हिस्सा। झामुमो का बारहवां केंद्रीय महाअधिवेशन 18 दिसंबर को हरमू स्थित सोहराय भवन में होगा। इसकी तैयारी को लेकर रविवार को आयोजन व स्वागत समिति की बैठक हुई। इसमें महाअधिवेशन में शामिल होने आ रहे प्रतिनिधियों का स्वागत पारंपरिक रीति रिवाज के साथ करने का निर्णय लिया गया। बता दें, झामुमो की ओर से महाअधिवेशन के लिए राजधानी में 50 तोरण द्वार बनाए जाएँगे। जगह जगह झंडा, पोस्टर और बैनर से सजाया जाएगा। पार्टी के केंद्रीय महासचिव और स्वागत समिति के सदस्य सुप्रियो भट्टाचार्य ने बताया कि महाअधिवेशन में झारखंड समेत पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, बिहार व असम के प्रतिनिधि हिस्सा लेंगे। यह पूछे जाने पर कि महाअधिवेशन में कितने प्रतिनिधि हिस्सा लेंगे। झारखंड में लॉकडाउन की झूठी खबर फैलाने वाले पर रांची थाना में केस दर्ज। मुख्यमंत्री Hemant Soren की तस्वीर का इस्तेमाल कर व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर लॉकडाउन के संबंधित झूठी खबर प्रसारित करने के मामले में गोंदा थाना में रविवार को केस दर्ज किया गया है। बता दें, झामुमो रांची जिला अध्यक्ष कांके पतरा टोली निवासी मुश्ताक आलम की लिखित शिकायत पर केस दर्ज हुआ है। गोंदा थाना प्रभारी इंस्पेक्टर अवधेश कुमार को केस का अनुसंधानक बनाया गया है। शिकायतकर्ता ने पुलिस को बताया कि झूठी खबर में मुख्यमंत्री के नाम का उल्लेख करते हुए कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के बारे में झारखंड में लॉकडाउन लगाने की बात कही गई है। कहा गया है कि 6 दिसंबर से स्कूल, कॉलेज, इंस्टीट्यूट आदि बंद रहेंगे। झारखंड में नहीं सुधरी म्यूटेशन की स्थिति, पेंडिंग है बासठ हजार मामले। राज्य में दाखिल खारिज की स्थिति में अब तक सुधार नहीं हुआ है। बता दें, दाखिल खारिज के लिए रैयत आवेदन देने के बाद दौड़ लगा रहे हैं, लेकिन काम नहीं हो रहा। मामले काफ़ी समय तक लटकने के बाद निपटारे जा रहे हैं। बता दें, राजस्व निबंधन एवं भूमि सुधार विभाग के आंकड़े के मुताबिक पूरे राज्य में अभी करीब बासठ हजार मामले पेंडिंग हैं। इसमें तेरह हजार तीन सौ सत्रह मामले सिर्फ रांची में लटके हुए हैं। बता दें, रांची जिला के सभी अंचलों को मिलाकर चौरानवे ऐसे मामले लटके हैं जिसमें नब्बे दिन पूरे हो गए हैं। वहीं तीस दिनों से अधिक समय तक एक सौ एक मामले पेंडिंग हैं। जननी सुरक्षा योजना देवघर की छः हजार उनचास महिलाओं का तिरासी लाख बकाया। संस्थागत प्रसव को बढ़ावा देने और जच्चा बच्चा की स्थिति में सुधार लाने के लिए केंद्र सरकार की ओर से जननी सुरक्षा योजना की शुरुआत की गई है। इसके तहत प्रसव के बाद उनके स्वास्थ्य की देखभाल तथा जच्चा बच्चा को पर्याप्त पोषण के लिए शहरी क्षेत्र की महिलाओं को एक हज़ार रुपये तथा ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को चौदह सौ रुपये प्रोत्साहन राशि के रूप में उनके बैंक अकाउंट में दिया जाता है। लेकिन पिछले साल देवघर में छः हज़ार उनचास महिलाओं को इस योजना का लाभ नहीं मिल रहा। बता दें, स्वास्थ्य विभाग की रिपोर्ट के अनुसार जिले में सत्रह हज़ार नौ सौ बयालीस महिलाओं को जननी सुरक्षा योजना का लाभ मिलना था। इनमें से अब तक छः हज़ार उनचास महिलाओं ने विभिन्न अस्पतालों में आवेदन भी दिया है। इसके बावजूद उन्हें राशि नहीं मिल सकी है। फंड में पैसा रहने के बावजूद मानव तस्करी के शिकार बच्चों को नहीं मिलती सुविधाएँ। मानव तस्करी रोकने, अभियान चलाने व जरूरत के समय बच्चों की मदद करने के लिए गुमला के समाज कल्याण कार्यालय के फंड में लाखों रुपए हैं, लेकिन इस राशि का खर्च नहीं हो पा रहा। बता दें, जरूरत के समय फंड भी नहीं दिया जाता, जिससे खाता में पैसा पड़ा हुआ है। जिस मकसद से सरकार राशि देती है उस पर खर्च नहीं किया जा रहा। यही वजह है कि गुमला में मानव तस्करी के खिलाफ अभियान चलाने वाले कर्मी भी ठीक ढंग से काम नहीं कर पाते हैं। विदेश से झारखंड आए तीन लोग रांची में सात दिन के लिए क्वारंटाइन। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से बचने के लिए स्वास्थ्य महकमा तैयारियों में जुट गया है। बाहर से आने वालों पर विशेष नज़र रखी जा रही है। बता दें, अब तक तीन लोग विदेश से आए हैं। इसमें दो संयुक्त अरब अमीरात और एक सऊदी अरब से आए हैं। उपयुक्त तीनों लोगों को राजधानी रांची में सात दिनों तक के लिए क्वारंटाइन कर दिया गया है। बता दें, चतरा लौटने पर सभी का आरटीपीसीआर जांच कराई जाएगी।
प्रोन्नति पर लगी रोक को वापस ले सरकार, high court. Jharkhand high court के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत में डिप्टी कलेक्टर से एसडीओ के पद पर प्रोन्नति की अनुशंसा किए जाने के बाद भी अधिसूचना जारी नहीं करने के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान राज्य सरकार की ओर से कहा गया कि जल्द ही राज्य सरकार की ओर से प्रोन्नति पर लगी रोक को हटाने के लिए आदेश पारित कर दिया जाएगा। इस पर अदालत ने कहा कि अगर अगली सुनवाई से पहले प्रोन्नति पर लगी रोक को राज्य सरकार वापस नहीं लेती है तो 20 दिसंबर को राज्य के मुख्य सचिव को कोर्ट में हाजिर होकर जवाब देना होगा। मरीजों को सरकारी ब्लड बैंकों से रक्त के बदले नहीं देना पड़ेगा शुल्क। निजी अस्पतालों में बीमा या आयुष्मान के तहत इलाज कराने वाले मरीजों को सरकारी ब्लड बैंकों से रक्त के बदले शुल्क नहीं देना पड़ेगा, बल्कि इस ब्लड के प्रोसेसिंग चार्ज विभाग सीधा अस्पतालों से ही वसूलेगी। बता दें, रिम्स समेत सभी सरकारी ब्लड बैंक निजी अस्पतालों को उपलब्ध कराए गए ब्लड की एक सूची विभाग को सौंपेगा, जिसके बाद विभाग सभी अस्पतालों को उनके द्वारा लिए गए कुल रक्त के प्रोसेसिंग चार्ज का बिल भेजेगा, जिसका भुगतान अस्पतालों को विभाग करेगा। कुल्ही इंडस्ट्रियल एरिया में छह माह में दस हजार लोगों को मिलेगा रोजगार, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सोमवार को रांची के ओरमांझी क्षेत्र के कुल्ही में कार्यरत कपड़ा कंपनियों में 2000 स्थानीय महिलाओं को नियुक्ति पत्र सुपुर्द किया। उन्होंने सांकेतिक रूप से पाँच महिलाओं को अपने हाथों से नियुक्ति पत्र दिया। उन्होंने कहा कि छह माह के अंदर कुल्ही इंडस्ट्रियल एरिया में दस हजार और लोगों को रोजगार मिलेगा। इससे पूर्व मुख्यमंत्री ने सोमवार को ही बोकारो में डालमिया सीमेंट के नए प्लांट की आधारशिला रखी है। बता दें, बोकारो के बलीडीह में डालमिया सीमेंट भारत लिमिटेड 577 करोड़ रुपए के निवेश से प्लांट का निर्माण कर रही है। पाँच दिवसीय रग्बी कैंप का समापन। झारखंड रग्बी फुटबॉल एसोसिएशन के तत्वावधान में तीन दिसंबर से आयोजित पाँच दिवसीय रग्बी कैंप का समापन सोमवार को हो गया। बता दें, शिविर में 80 खिलाड़ियों ने भाग लिया। इसमें 12 महिला और 12 पुरुष खिलाड़ी का चयन किया गया, जो 10 से 12 दिसंबर तक भुवनेश्वर, उड़ीसा में आयोजित होने वाली नेशनल अंडर 18 रग्बी चैंपियनशिप में भाग लेंगे। बता दें, सभी खिलाड़ी 8 दिसंबर को हटिया से भुवनेश्वर के लिए रवाना होंगे। सीनियर वर्ग में भी 12-12 खिलाड़ी का चयन किया गया, जो 17 से 19 दिसंबर तक आयोजित होने वाली सीनियर नेशनल रग्बी चैंपियनशिप में झारखंड का प्रतिनिधित्व करेंगे। चुनाव आयोग ने देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री को हटाने का दिया आदेश। भारत के चुनाव आयोग ने देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री को पद से हटाने का आदेश दिया है। आयोग ने मुख्य सचिव को पत्र लिखकर पंद्रह दिन के अंदर आरोप पत्र गठित करते हुए डीसी पर अनुशासनात्मक कार्रवाई करने का भी निर्देश दिया।
साथ ही कहा है कि आयोग की सहमति के बिना श्री भजंत्री को भविष्य में चुनाव से संबंधित किसी तरह के कार्य में नहीं लगाया जाएगा। चुनाव आयोग ने मंजूनाथ भजंत्री को गोड्डा के सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे पर एक ही दिन में पाँच थानों में एफआईआर दर्ज कराने के मामले में दोषी माना है। नक्सलियों के आने की सूचना पर उसके गढ़ में घुसी गुमला और लोहरदगा जिला पुलिस। गुमला और लोहरदगा जिला की पुलिस ने भाकपा माओवादी के खिलाफ संयुक्त छापेमारी अभियान चलाया। बता दें, पुलिस को सूचना मिली थी कि माओवादी कमांडर रविंद्र गांझू, रंथू उरांव और बलराम अपने दस्ते के साथ बिशुनपुर प्रखंड के रीसापाठ गाँव में ठहरे हुए हैं। इस सूचना के बाद दोनों जिला की पुलिस ने सर्च ऑपरेशन शुरू की, पर नक्सली नहीं मिले। इस दौरान जंगलों में पुलिस ने बाइक और पैदल की नक्सलियों के ठिकाने पर गए। इस दौरान पुलिस के आने की सूचना मिलते ही नक्सलियों ने अपना ठिकाना ही बदल दिया। एससी एसटी मामले में समर्थन वापस ले कांग्रेस, बीजेपी। सरकारी नौकरियों में एससी एसटी प्रोन्नति के मामले में भाजपा ने कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर और कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की पर राजनीतिक भ्रम फैलाने का आरोप लगाया है। इस मामले में भाजपा ने कांग्रेस को चुनौती दी है कि वह गठबंधन सरकार के समर्थन वापस ले। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा कि कांग्रेस हो या झामुमो, दोनों ने सदैव अपनी सहूलियत की राजनीति की है। वाहनों के नेम प्लेट पर कार्रवाई। रांची के जिला परिवहन पदाधिकारी प्रवीण कुमार प्रकाश और ट्रैफिक डीएसपी जीतवाहन उरांव की ओर से सोमवार को कचहरी चौक में संयुक्त जाँच अभियान चलाया गया। इस दौरान अनाधिकृत रूप से नेम प्लेट का उपयोग करने पर कार्रवाई की गई। बताया गया कि परिवहन विभाग के निर्देश पर यह कार्रवाई की गई है। साथ ही वाहन संबंधी अन्य कागजातों जैसे बिना प्रदूषण प्रमाण पत्र, बिना बीमा, बिना लाइसेंस सहित लगभग सौ वाहनों की जाँच की गई। शिक्षा के स्तर को बढ़ाने का प्रयास हो शशि रंजन। खूंटी उपायुक्त शशि रंजन ने सोमवार को श्री हरि प्लस टू उच्च विद्यालय तोरपा का औचक निरीक्षण किया। डीसी ने निर्देश दिया कि विद्यालय में सभी प्रकार की सुविधाएँ व बेहतर शिक्षण व्यवस्था सुनिश्चित की जानी चाहिए। इसके लिए उन्होंने प्राचार्य व शिक्षकों को सुचारू रूप से कार्य करने के निर्देश दिए। उन्होंने विद्यालय के प्राचार्य को निर्देशित किया कि छात्रावास में उपलब्ध व्यवस्थाओं सहित अन्य समस्याओं से संबंधित सूचना उपलब्ध कराए। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.